It's not a game, it's a rage thing.
Crypto currency market काफ़ी टाइम से बुरी हालत में चल रहा था, लगातार बुरी न्यूज़ बुरी न्यूज़। ऐसे में क्या हो गया था, जितने भी ट्रेडर्स थे वो उदास हो गए थे। आज के दिन एक अच्छी न्यूज़ आई है। ये न्यूज़ इतनी बड़ी है कि पूरे मार्केट को बदलने का दम रखता है। ये जो न्यूज़ है इसके बारे में हम जानेंगे। सबसे पहले बता दूं, क्रिप्टो मार्केट में सबसे बुरा टाइम तीन बार आया था। पहला, चाइना ने जब क्रिप्टो पर बैन लगाया था, उसके बाद मार्केट में डंप देखने को मिला। फिर न्यूज़ आया रशिया की तरफ से कि रशिया ने क्रिप्टो पे बैन लगा दिया और रशिया में इतने ज़्यादा ट्रेडर्स थे जिसकी वजह से अच्छा खासा हमें डंप देखने को मिला। जो बिटकॉइन सिक्सटी के को क्रॉस कर चुका था, उसके बाद जब ये न्यूज़ आई तो अच्छा खासा मार्केट में हमें डंप देखने को मिला। फिर इंडिया में crypto टैक्स की वजह से अच्छा खासे ट्रेडर्स ने cryptocurrency को छोड़ा। लेकिन अब वापस से जो माहौल बनने वाला है वो बुलिश का बनने वाला है। यहाँ पे बिटकॉइन में एक बड़ा पंप हमें देखने को मिलेगा। ये जो न्यूज़ है, चलिए इसके बारे में हम जानते हैं। तो यहाँ पे आज के दिन जो न्यूज़ आई है रशिया की तरफ से आई है। रशिया जो है वो बिटकॉइन को अडॉप्ट करने वाला है एज अ लीगल टेंडर। मतलब वहाँ पे बिटकॉइन से आप कुछ भी कर सकते हैं, चाहे आप मार्केटिंग कीजिए, ऑनलाइन शॉपिंग कीजिए, सब्जी भी खरीद सकते हैं। जब कोई कंट्री किसी करेंसी को एज अ लीगल टेंडर लागू कर देती है तो वहाँ पे उस करेंसी का यूज़ केस तो बढ़ेगा। फिलहाल लोग trading के साथ साथ अब वहाँ पे चीज़ें भी खरीद पाएंगे। ये जो न्यूज़ है ये ऑफिशियल न्यूज़ आई है, ये आप पढ़ सकते हैं जेवाई crypto पे और यहाँ पे टेक स्टोरी। और ये जो न्यूज़ है ये बहुत जल्दी छाने वाला है हर जगह। फिलहाल हम इस न्यूज़ की बात करें तो फ्राइडे को जो रशिया मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है उन्होंने सबमिटेड किया है a finalise bill on the regulation of crypto currency in Russia. तो वहाँ पे ये जो बिल है वो सबमिट किया जा चुका है। अब वहाँ पे जैसे ही ये बिल पास कर दिया जाएगा तो जब क्रिप्टो को लीगल कर दिया जाएगा, समझिए कितना बड़ा हमें एक पंप देखने को मिलने वाला है। यहाँ पे जो मेन हेडिंग है, according to a report by Kommersant, the bill which is titled on digital currency contains a detailed regulatory framework on the circulation of cryptocurrencies and for the best time touches upon mining in detail. तो यहाँ पे माइनिंग का भी जिक्र किया गया है, opening a new opportunity of bitcoin miners who currently fall in the regulatory grey zone. तो वहाँ पे जब माइनिंग देखिए, वहाँ पे जब बंद हुआ था तो बिटकॉइन में एक डंप हमें देखने को मिला। तो वहाँ पे जो माइनर्स हैं उनको भी ध्यान में रख के ये बिल लाया जा रहा है, जो कि अभी काफ़ी उनका बिजनेस डाउन है। तो एक अच्छा पंप हमें मिलेगा जब इस बिल को पास कर दिया जाएगा। ये क्रिप्टो इंडस्ट्री में चार से पाँच महीने में जो हम एक बुरा टाइम देखे थे, यहाँ पे मैं आपको बता दूं, तीन महीने पहले न्यूज़ आया था कि रशिया ने cryptocurrency को बैन कर दिया गया है, बिटकॉइन पे बैन लगा दिया गया है। जो माइनिंग कर रहे थे उनको भी प्रॉब्लम हुआ था, तो बहुत सारे लोग मूव कर रहे थे रशिया से। लेकिन अब ऐसा न्यूज़ आ गया है जो कि मुझे लगता है अब तक का जो से दो तीन महीना बीता है, जितने भी न्यूज़ आए हैं, ये न्यूज़ सबसे बड़ा न्यूज़ है।
आपको मैं बता दूं, जैसे ही ये बिल पास होगा बिटकॉइन में 20 से 50% तक का हमें पंप देखने को मिलेगा। फिर से वहाँ माइनिंग स्टार्ट हो जाएगी। बिटकॉइन में पंप तो देखेंगे, लेकिन वहाँ पे जब trading बढ़ेगी Russia में तो सारी cryptocurrency में एक अच्छा ग्रोथ देखने को मिलेगा। देखिए Russia कोई छोटा कंट्री नहीं है, एक बहुत बड़ी कंट्री है और अच्छे खासे ट्रेडर्स हैं। वहाँ पे जब ये बिल पास हो जाएगा तो बहुत सारे ट्रेडर्स वहाँ पे आएंगे। तो मुझे लगता है कि ये जो न्यूज़ है अपने आप में एकदम रखती है। जैसे ही ये बिल पास होता है, फ्राइडे को सबमिट किया गया है, जैसे ही इस बिल को पास किया जाएगा मुझे लगता है कि पूरे मार्केट में आप देखेंगे, इंडिया में भी 30% टैक्स लोग देने को भी तैयार हो जाएंगे। इस तरीके का पंप हमें देखने को मिलेगा। अब ये जो न्यूज़ है आप पढ़ सकते हैं, आराम से इस पेज पे आएंगे, आपको इस न्यूज़ की हर डिटेल पता चलेगी। लेकिन मैं जहाँ तक बोलता हूँ, मैंने आपसे बोला था आप पैनिक सेल मत कीजिएगा, मार्केट में एक अच्छा हमें पंप देखने को मिलेगा, तो एक वो अच्छा फेज आ गया है। दूसरा है crypto टैक्स, जल्दी ही गवर्नमेंट इस पर वर्क कर रही है, जल्दी ही इसको भी सॉल्व किया जाएगा, इसको एक अच्छे कैटेगरी में रखा जाएगा। प्लस जो यहाँ पे टैक्स स्लैब है उसको भी लाया जाने वाला है। तो आप भरोसा रखिए। यहाँ पे बोलूँ, जब Russia ने बिटकॉइन को बैन किया था, वापस से देखिए 2 महीने बाद उन्होंने रियलाइज़ किया कि ये एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसे हमें इग्नोर नहीं करना चाहिए, वापस से एज अ लीगल टेंडर वहाँ पे, वहाँ पे पास किया जा रहा है। तो इंडिया भी बहुत जल्दी अडॉप्ट कर लेगा cryptocurrency को एज अ लीगल टेंडर तो नहीं, लेकिन इसे रेगुलेट करेगा और आप trading कर पाएंगे। तो आप इस मौके के मत गवाइएगा, जो भी crypto आप होल्ड करके रखिए, बाय करिए, चाहे जो करिए, उसे बेचिए मत, क्योंकि आने वाला टाइम जो है वो cryptocurrency का है। जो भी लोग जो पुराने स्टॉक मार्केट के एक्सपर्ट हैं वो कुछ भी बोलते हैं, लेकिन जो नए लोग हैं, जो यंग हमारे जो एज के हैं, वो सब समझते हैं कि crypto फ्यूचर है। तो ऐसे में आप क्या सोचते हैं इस न्यूज़ के बारे में और crypto के बारे में आप क्या सोचते हैं, कमेंट करके बताइएगा। मुझे लगा ये न्यूज़ बहुत इंपॉर्टेंट है तो मैं ये न्यूज़ आपके लिए लेके आया। तो फिलहाल अभी इस वीडियो में दोस्तों इतना ही है। आप क्या कीजिएगा, मेरे इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और ट्विटर पर ज्वाइन कर सकते हैं। मेरे जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है मेरे वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आऊँगा दोस्तों नए वीडियो में किसी बहुत बेहतरीन टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।